सुन्दा सड़क प्रमिल्याडू की दोनों तरफ अर्याली का वातावरण नारियल के पेड़ उचे उचे पहाः सुन्दा दिरिश्ट एक चीज और इस रोण पे आप देखें कि हर दो तिन किलोगोमेटर के बार इस तरह का प्यारियर लगा होता है ताकि ग्रैफिक कंट्रोल में रहे बागम भाग ना करें लोग और एक्सिजेंट से बजे थे आगे फिर और पहाड देखने को बिलेंगी बहुत ही बड़ी परवत शंकला है यहां पर हिस्सा में हम तर्पती बालाजी तर्मला से चिन्नाईर परती दर जा रहे हैं काफी अच्छी शड़क और देश में ऐसा लगेगा आपको जैसे नहीं भी देश में गूंग रहे हैं हम चारों तरफ साफ सफाई रोड पे कोई भीड़वार नहीं है बस शहर में हम एक ही चीज़ की कमी नज़र आई यह लोग यहां पर टू विलर पर हेलमेट नहीं लगाते हैं सेफ़ी अपन नहीं देखते हैं लोग वाकी सब कुछ बहुत अच्छा और सुन्दर है आपकर सब तर अर्याली ही हर्याली आपको देखने पर मिलेगी और सुन्दर दरिश्टे सलक के दोनों वराप से मिलेगे आम के बगीचे नागिल के फ्रेड है अर्याली भर अपतावान दोनों सलक के आप से मिलेगा देखने आप यह देखिए है आगे वाले गाड़ी का गेट भी फुला है लेकिन गाड़ी वाले को बिल्कुल भी नहीं पता कि मेरी गाड़ी का गेट ओपन है देंजरेस हैवी डेंडरेस इस दिखे कितना सुन्दर जारा देखने को बिलेगी इस समय है रोड पर पहाद आम के बगीचे सुन्दर का ऐसी जो आखों कुपी भा रही है बहुत सुन्दर नजारा देखिए पहार अर्याली ऐसा लगजा है जैसियां किसी विदेश की आतरप पर हों साफ सुन्दर सड़कें हर्याली भरा बाता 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 है हर तरफ हर्याली ही हर्याली मन नहीं बरा हर्याली देखने से आखों को भी सुन्दर लग रहा है और मौसम भी सुहाना है इस समय यहां पर